Hello students, welcome to the best coaching classes. Hope you all are fine. उम्मीद करती हूँ आपका आज का पेपर अच्छा हुआ होगा। अब वीडियो बनाते हैं नेक्स्ट सब्जेक्ट के लिए। Human value and ethics के Importantchapters क्या रहने वाले हैं जानेंगे इस वीडियो में। बिना टाइम वेस्ट किए स्टार्ट कर लेते हैं वीडियो, क्योंकि आप लोगों का आई थिंक कल ही पेपर है, है ना। और उम्मीद करती हूँ ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को आप शेयर करेंगे। ये है आप लोगों का सिलेबस एंड ये सब्जेक्ट तो बहुत इजी है, ज़्यादा मुश्किल नहीं है। Human values and ethics, ethics का मतलब, ह्यूमन वैल्यू का मतलब आप सबको पता ही है। uh, इसके सोर्सेज रहते हैं जैसे फैमिली, हमारा कल्चर, ठीक है, हमारा आउट्स, uh, जो हमारा एनवायरनमेंट है, हम किन के साथ रहते हैं, लाइक फ्रेंड्स, ठीक है, ये इन सबसे हमारे अंदर एक ह्यूमन वैल्यूज़ जो है इनकलकेट होती हैं। एंड uh, उसके साथ साथ अगर ethics की बात करें तो ethics का मतलब क्या होता है, मोरल वैल्यूज़, राइट। तो वो भी कहीं ना कहीं बहुत इजी है। सो सिलेबस देखें तो बहुत ही ईजी है इसका। स्टिल आप लोगों को रहता है कि हमें कम पढ़ना पड़े, टाइम कम है, है ना, तो उसके लिए एक अपना ओपिनियन बता देते हैं, अपना एक गेस बता देते हैं। सिलेबस में अगर आपको देखा जाए तो एक से लेकर near about eight, sorry seven, seven chapters है, वन टू सेवन, ठीक है। सो ये सेवन चैप्टर्स हैं, इनमें से आपको क्या पढ़ना चाहिए क्या नहीं, वो एक आइडिया दे देते हैं। आपका जो फर्स्ट चैप्टर है that is introduction to the value education. बहुत ईजी है, ज़्यादा टफ नहीं है। इसमें से आप क्या कर लो टॉपिक्स, इसमें से आप जो है मीनिंग पढ़ लो, बहुत ईजी है, ठीक है। और सेकेंड आप इसमें से पढ़ लो नीड, नेक्स्ट पढ़ लेना कंटेंट, और नेक्स्ट पढ़ लेना आप अपना प्रोसेस। ये इसी चैप्टर के जो है टॉपिक्स हैं, ये चारों टॉपिक्स आप पढ़ लेना इस चैप्टर में से, ठीक है। और बहुत इजी है, ज़्यादा मुश्किल नहीं है। जैसे ही नीड पढ़ोगे, जो भी इसके पॉइंट्स होंगे, अगर पेपर में इंपॉर्टेंस आ जाए उसमें आप लिख सकते हो, ठीक है। नीड में आ जाता है लाइक ज़रूरत, और इम्पोर्टेंस में आ जाता है कि उस ज़रूरत को पूरा करना, तो उन्हीं पॉइंट्स को आप इम्पोर्टेंस में लिख सकते हो अगर आ गया तो, राइट। सो कंटेंट के अंदर जितने भी पॉइंट्स हैं उनके ऊपर आगे आपके पूरे चैप्टर्स बने हुए हैं, ठीक है। तो जब आगे इतने सारे चैप्टर्स बने हुए हैं तो नो डाउट चैप्टर के मीनिंग तो आपको पता होनी चाहिए ना, टॉपिक्स के मीनिंग पता होनी चाहिए, वो मीनिंग आप इस कंटेंट में ही पढ़ लोगे, ठीक है। सो ज़्यादा टफ नहीं रहेगा, अगर आप इसमें इसके मीनिंग पढ़ लोगे तो आगे टॉपिक्स पढ़ने और आसान लगेंगे, ठीक है। सो नेक्स्ट देखिए, इसमें से एक ये टॉपिक कर लेना, स्किल्स, वैल्यूज़, ethics और उनका रेलिवेंस जो भी लाइफ में है और इन तीनों में डिफरेंस। ये आपका है फर्स्ट चैप्टर के पर्टिकुलर टॉपिक्स जो आप कंटेंट में कर सकते हो। सेकंड चैप्टर देखो, जो क्लासिफिकेशन ऑफ वैल्यू एजुकेशन या वर्ड यूज़ कर लो टाइप्स, ठीक है, दोनों का मतलब तो एक ही होता है। सो, पहले चैप्टर में से अगर हम टाइप्स नहीं पढ़ रहे उसके पीछे रीज़न यही है कि सेकंड चैप्टर के अंदर चैप्टर का नाम ही क्लासिफिकेशन है, तो इसके अंदर वो कवर हो जाएंगे, ठीक है। सो सेकेंड चैप्टर मेरे अकॉर्डिंग आपको पूरा कर लेना चाहिए, बट स्टिल चलो आप लोगों के लिए टॉपिक्स अगर बताने पे आए तो क्लासिफिकेशन मेन टॉपिक, उसके अलावा जो आपको डिफरेंस करना है आइडियोलॉजी एंड वैल्यूज़ में, ठीक है, ये कर लीजिएगा। उसके बाद वैसे ये चैप्टर पूरा ही कर लो, ये चैप्टर अपने आप में ही बहुत इंपॉर्टेंट है, ये चैप्टर पूरा ही कर लो। मेरे अकॉर्डिंग पेपर में जो है वो क्लासिफिकेशंस ही क्वेश्चन आ सकता है, बट स्टिल आप लोग ये चैप्टर पूरा कर लो, ठीक है, ये सारा ये चैप्टर पूरा कर लो। तो आप लोगों के पास जो फर्स्ट unit में टू क्वेश्चंस आने वाले हैं, मेरे अकॉर्डिंग जो जो टॉपिक्स मैंने फर्स्ट चैप्टर में से बताए उसमें से एक क्वेश्चन आपको मिलेगा, एक आपको सेकंड चैप्टर में से मिलेगा, ठीक है। तो दोनों में से एक क्वेश्चन आपको पेपर में अटेम्प्ट करना है, बट स्टिल आप लोग जो है सेकंड चैप्टर पूरा कर लीजिए, ताकि एक सेफ्टी पॉइंट ऑफ व्यू से अगर कुछ इधर से उधर भी होता है तो आप उसको लिख सको, ठीक है। नेक्स्ट चलते हैं third chapter, that is human values and ethics. ये चैप्टर इजी है as compare to relevance of human values. Relevance of human values में ना थोड़ा सा आपको टिपिकल लग सकता है ये चैप्टर, ठीक है, बिकॉज ये जो टर्म्स हैं ये संस्कृत के टर्म्स हैं, ठीक है, तो इन टर्म्स को लेकर आप लोगों को थोड़ी सी प्रॉब्लम हो सकती है जब आप पढ़ें। तो इसके कंपैरिजन में अगर आप थर्ड चैप्टर कर लेते हैं तो वो आपके लिए ईजी रहेगा। इसके लिए चैप्टर आपको जो है वो ईजी रहने वाला है, थर्ड चैप्टर। तो ये वाला चैप्टर आप लोग कर लीजिएगा फ्रॉम सेकेंड unit, ठीक है। सेकेंड unit में से जब आप ये वाला एक चैप्टर कर लेंगे तो आपका एक सेवन मार्क्स का क्वेश्चन जो है वो इजीली अटेम्प्ट हो जाएगा। आपको पता ही होगा कि इस सब्जेक्ट का पेपर भी आपका थर्टी फाइव मार्क्स का ही रहने वाला है। सेवन सेवन के फोर क्वेश्चंस आपको unit wise and first question is compulsory, ठीक है। आगे, आगे बढ़ने से पहले फिर एक रिक्वेस्ट कि वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिएगा और पसंद आए तो लाइक कर दीजिएगा। चैनल पर नए हैं तो चैनल सब्सक्राइब कर दो, साथ ही साथ बेल आइकन भी क्लिक कर दो। नेक्स्ट आपके पास है चैप्टर नंबर फाइव। देखो मैंने दो यूनिट्स का बता दिया। चैप्टर नंबर फाइव अपने आप में ही एक unit है। Unit नंबर थर्ड जो है वो चैप्टर नंबर फाइव है, ठीक है। अब आप ऑब्वियसली इसी में से दो क्वेश्चन आने वाले हैं आपको, दो क्वेश्चन इसी में से, बट आपको अटेम्प्ट कितने करने हैं, एक। तो आप कुछ टॉपिक्स पढ़ लो ना अगर, तो भी आपका एक क्वेश्चन अटेम्प्ट हो जाएगा। तो आप इस चैप्टर में जो सबसे टिपिकल टॉपिक्स मेरे अकॉर्डिंग आपको लग सकते हैं वो है ये वाले।
योगा से रिलेटेड जितने भी टॉपिक्स हैं ये आप लोगों को थोड़े से टिपिकल लग सकते हैं, ठीक है। तो फिर आप ये टॉपिक्स छोड़ दो, बाकी सारा कर लो, ठीक है। सो 5.5 और 5.6 में ये जितने भी टॉपिक्स हैं ये आप कल के एग्ज़ाम के लिए, मतलब आप, मैं कहूँगी कि दो क्वेश्चन आपको आने, एक योगा का क्वेश्चन आएगा, एक लेफ्ट टॉपिक्स जितने रह गए उनमें से एक क्वेश्चन आपको देखने को मिलेगा। तो आप क्या करो कि बाकी टॉपिक्स कर लो एज़ कंपेयर टू दिस, क्योंकि ये थोड़ा सा आपको जो है वो लॉजिकल लिखने पड़ेंगे, जैसा है एज इट इज़ वैसे ही लिखने पड़ेंगे। तो अगर आपको ये ईजी लग रहा है तो बेशक ये कर लीजिए, मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं है। मैं तो जस्ट एक अपना एक व्यू पॉइंट बता रही हूँ कि ये लिखना आपके लिए थोड़ा सा मुझे लगता है कि टिपिकल हो सकता है। जो बच्चे फिजिकल एजुकेशन के होते हैं उनके लिए थोड़ा सा ईजी है, अदरवाइज़ आप लोगों को बाकी टॉपिक्स ज़्यादा ईजी लगेंगे, ठीक है। सो आप 5.1, 2, 3, 4 और लास्ट में 7 और 8, और 7 और 8, ठीक है। बस इतने टॉपिक्स भी अगर आप इस चैप्टर से कर लेते हो, ये 5.4 के अंदर जो दोनों है ये भी कर लीजिएगा। सो अगर इतने भी टॉपिक्स अगर आप कर लेते हो तो आपका एक क्वेश्चन जो 7 मार्क्स का है वो अटैम्प्ट हो जाएगा। नेक्स्ट आपके पास है chapter number 6, professional ethics and global citizens, और उससे नेक्स्ट चैप्टर है कॉम्पिटेंसी बेस्ड एजुकेशन। ये दोनों चैप्टर्स आपके, अ, जो unit 4 को कवर करते हैं। unit 4 में ये दोनों चैप्टर्स हैं, ठीक है। अब unit 4 में भी वही होगा, एक क्वेश्चन आपका इस चैप्टर से आने वाला है, एक क्वेश्चन आपका 7 चैप्टर से आने वाला है, ठीक है। सो अब आप देखिए कि आपको दोनों में से कौन सा चैप्टर इजी लगता है, ठीक है। आप लोगों ने पहले भी थोड़ी सी स्टडी करी हुई होगी, आपको दोनों में से जो इजी लगता है आप वो वाला चैप्टर कर लो, क्योंकि एक एक क्वेश्चन दोनों में से आने वाला है। तो आप 6 चैप्टर के साथ जाना चाहते हो तो 6 चैप्टर कर लो, 7 के साथ जाना चाहते हो 7 कर लो, मतलब जो आपको ईजी लगे आप दोनों में से कर सकते हो। इसके साथ मुझे आज ही बता दीजिए आपका नेक्स्ट एग्ज़ाम कौन सा है, ठीक है। उसके रिगार्डिंग मैं आप लोगों का सिलेबस अरेंज करके रखूँ ताकि नेक्स्ट वीडियो भी मैं कल तक अपलोड कर सकूँ। अगर वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक कर दीजिए, साथ ही साथ चैनल सब्सक्राइब कर दीजिए। Thank you and have a nice day.